रासिक जन्मिश्वास महारेली में उपस्तिक राष्ट्य जन्तादल के राष्ट्य अध्यच अमारे पिता आदर्नेशी लालू प्रिशाज यादव जी कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट अध्यच आदर्ने मलिक अर्जुन खरगे साहब जी कॉंग्रेस पार्टी के नौजवानों के नेता आदर्ने राहूल गांधी जी यूपी के भावी मुख्य मंत्री आदर्ने अखलेश यादव जी सीता राम यचुरी साहब जी दिटंकर साहब जी दी राजा जी वहागे बंदन के सभी नेता गन पददिकारी गन कारिकर्टा गन भिहार के दूर दराश से आई हुए सभी लोगों का आज के कारिक्रण में आप लोगों का हाँ जोर करके आप सब लोग को सलाम है प्रणाम है आदाब है और बड़ों का चंपस्ट करते हैं माता बेनों को प्रणाम करते हैं बच्चों को धेर सारा प्रेम और हमारे उम्र के नौजवान भाईयों को यही से गले लगाते हैं जहां तक मेरी नज़र जारी है केवल लोग ही लोग नज़र आरे लगरे समुद्र हो चुका है मैदान में तो इतने लाख और लाख दस लाख से जादा लोग आ गये लेकिन सडकों पर पट्चर के कई लोग अभी बहाद फसे हुए प्रशाशंग ने राख बर टंग किया लेकिन फिर भी आप लोगों ने मजबूत इरादे के साथ आप सब लोग यहाँ आए तो आप सब लोगों का हम धन्यवाद करते हैं 3500 किलोमेटर हम लोगों ने दस दिन में पुरे बिहार भूमने का कांग किया और आप लोगों को हमने आमंत्र किया था कि आप सब लोग पठता चले और इतनी बड़ी संख्या में आप लोग आए हैं तो आज रिकॉर्ड टूटा है पूरे रैलियों का जो है रिकॉर्ड टूटा है यही गांधी मेदान है यहां राजजितिक रहलिया तो होती थी लेकिन जब तेजस्वी 17 महीने सटकार में था तो नौकरी का भी रैला यही गांधी मेदान से एक साथ दो लाग लोगों को हमने निर्प्ति पत्र बटवाया था याद है कि नहीं है तो रोजगार मेला भी रोजगार रैली भी हम लोगों ने इस धंदी पे किया है उसलिए आप सब लोग जो विश्वास के साथ आए हैं अपने भाई को अपने बेटे को आच्छिवा देने के लिए इसके लिए आप सब लोगों को हम धन्यवाद देना चाहते हैं आप सब लोग जानते हैं चाचा जी पलड़ गए लेकिन पलड़ गे तो जहां भी रहे सुखी रहे आप लोग तो जानते हैं हम आपसे पूछना चाहते है सबसे पहली बार आपने किसके मूँ से सुना था दस लाद नौकरी का पत्ता में बियार में पोस्टर लगवा रहे हैं नितीश कुमार जी हमारे आदर्दिया हैं हमारे चाचा हैं हम उनका आदर करते हैं सम्मान करते हैं बुजुर्ग हो गए हैं लेकिन पोस्टर लगवा रहे हैं कि गोजगार मतलब नितीश कुमार ये वही नितीश कुमार जी ह जब 2020 में हमने वादा किया था कि 10 लाग सरकारी नौकरी देगे तो मुख्यमंत्री जी ने कहा था कहां से आएगा पैसा अपने बाप के पास से लाकर के बेतन भाटेगा असंभाव है सोचो जो 17 साल में नहीं हुआ उसी मुख्यमंत्री से उनी के हाटो 17 महीनों में हमने इसी मैदान में लगब 5 लाथ लोगों को सरकारी नौकरी हम लोग ने गिरवाने का काम किया महागट बंदान के साथियों को भी धनिवाद देते कि भी प्रिंच्टिती में भी को लोग ने हमारा साथ दिया लेफ्ट की पार्ट या ओन्रेश पार्टी लोटे लेकिन 17 में हम लोगों sound किया जातिय धारित गंना किराई आरेक्षंग की सीवा 75% किराया अथि पिछ्डों भाईयों का हम लोग ने 24% बढ़ाया पिछ्डों भाईयों का बढ़ाया हम लोगों ने दलित बहातलित भाईयों का बढ़ाया हमने आदिवासी भाईयों का बढ़ाया जो काम अजादी के बाद से अब तक नहीं हुआ था किसी सरकार ने लेकिया था उस काम को बिहाद में हम लोगों ने करके दिखाया केवल सत्रा महीने हुए सिक्षा मित्र हो विकास मित्र हो टोला सेवक हो तानुमी मर्कस के लोग हो आमिन भारी हो उन सब के मान देल को हम लोगों ने बढ़ाने का काम किया दुगुणा किया मंता आशा का भी फाइल हम कर चुके हैं लेकिन मुक्मती जी कई माहिनों से रोग करके रखे कैबने पर फा फाइल दबान करके रखे हैं लेकिन कितना भी दभाएंगे कना आपको आप के लड़ाई में यह लड़ाओ में नहीं तो इस लड़ाई है की नहीं है है कुछ लोग कहते रहते हैं कि माई की पार्टी है मुसल्मान यादव की पार्टी है हम कहना चाहते हैं माई के साथ साथ बाप की भी पार्टी है ये माई बाप की पार्टी है बी से बहुजन ए से अग्रा दूसरे ए से आधियाबादी महिला अब पी से पूर यानि बाप यानि माई बाप एक उजय की पार्टी है अर बाइबाप हमारी जनता है आप ही हमारी ताकत है आप ही हमारी प्रेवना है आप सब लोगों का अर शिर्वाद हमेशा आप लोगों का बुलता ना है उसी ताकत के बदलाद आगे की लड़ाई हम लोग लड़ रहे तो आप लोगों का साथ है नौ विश्वास दिनाते हैं आप लो और आज जेडी का मतलब मोदी जी कुछ भी कहते रहे लेकिन आज जेडी का मतलब है आज से राइट्स यानि अधिकार जे से जॉब मतलब नौक्रिया और डी से डेवलेप्मेंट लेकिन विकास यानि अधिकार नौक्रिया विकास राइट्स जॉब डेवलेप्मेंट ये है आज जेडी का मतलब डीजेडी के लोग जगा जगा तोड़ फोड़ करते रखते हैं कि इस तेन सरकारों को तोड़ लिया जाता है अरे कुछ विदाय कि दर से उधर कर दे कोई फ़र्क नहीं पढ़ने वाला है लेकि जंता को कहां से खड़ी देगे जंता जवाद देगी जवाद दीजिए ना कुछ लोग दर के कारण कुछ लोग लालच के कारण भुटने देखते हैं मोदी जी के आगे भागता के आगे लेकिन मुझे गर्व है अपने पितापार ये किसी ने बड़े से बनेवी में बुदा आई कितना भी दराया गया कितना भी कोशिश क्या जुकाने का लेकिन मुझे पिता ने लड़ने का काम किया कभी जुके नहीं कभी दरे नहीं और हम श्वाग दिलाके जब लालू जी नहीं दरे तो उनका बेटा दरेगा लडेंगे आख्री सास्ता ये विचार धाना की लड़ाई है और आप सब लगों को साता ना होगा सभी समाजवादी भाईयों को साता ना होगा कभी राहोजी को एडी का समन अभी देखिए उत्तर प्रदेश में घंबंदन हुआ हमारे बुटे भाई को पुर्ण CBI के लोग आगे अखेले जी को समन भेज दिया हमारे तो पुरे परिवार को समन भेजा ही लेकिन हम लोग दरने वाले लोग नहीं है यह बीजेपी के अइटी स्टर वाले लोग साम लोग दरेंगे हम लोग दरेंग नहीं ना जुकेंगे जंता की लडाई में जंता के साथ खड़े रहेंगे आप साम लोग वशिंग मशीन तो सुनते थे वशिंग मशीन कितना बड़ा से बड़ा भी ब्रश्ट śari जो होगा वो बीजेपी में जाता है तो उसका धुराई हो जाता है सथ हो statistically हुग है लेकिन बीजेपी वशिंग मशीन के साथ साथ थे स्बिन वाली पार्टी हो गई डीजेपी के लोगों ने दो-दो उत्मुक्तमंत्री बनाया एगो बढ़ एगो फाउन माउथ है अना आप चना बोलता है और डूसरा जो है लाउड माउथ है बढ़ बोला है लेकिन आप सब लोगों को बोलेगे कि ये जो उत्मुक्तमंत्री बनाया है जो बढ़ बोले है चौदा साथ से चुनाओं नहीं लड़े है चुनाओं नहीं लड़े और लड़े है और जीते हैं तो आरजेडी से लड़े है और जीते हैं आखरी बार भी अरे अमोरे चाचा तो पड़ती मारते ही है लेकिन सब्राज शौजी भी काम नहीं है पाथ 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 पड़ती बदल चुके है और आज तक्चुलाव नहीं जड़े तो ज्यादा हम लोग क्या कहें लेकिन मोदी जी आये थे कलिया क्या बोल करके कहें वही जुमला वही पक्वास की बाते जूट प्रचार हम तो शुरू से कहते हैं मोदी जूट बोलने के फैक्ट्री है मैनुफैक्चरर है मोदी जी होल्सोनर के साथ दिस्ट्रिबिटर भी है जूट बोलने के आप लोगों ने पिछले बार 40 में से 49 एपी बीजेपी को जिताया आज यहां बिहार के जिले जिले से हर लोग आए है भाधपा के सांसदों से पूछना कि उनके जिलाव में भाधपा के लोगोंने क्या किया बताव मोदी जी ने कोई कर्था ना दिया कोई नौक्रिया दी पलाइन रोका गरीबी मिक्ताई क्या मैगाई कब की कहां से फिर बिहार को विशेश चाज का दर्जा देना था वो भी नहीं दे पाएं जड़ा सवाल किजेगा कि आप कहते थे दोदो करोर रोजगार देए पज़ा पज़ा लाग रुटया ठाटा में देए क्या हुआ इसलिए आनुवारे समय में आप लण करके आप लोग निनना लिजेगा और वोट देवेगा काम किजेगा तो आप सब लोगों को ये कहना है कि भासपा के लोग गोबर को भी गाजर का हलुआ दे करके पड़ूद देते हैं जूटा लोग इसलिए कलायते प्रधान मुतिजी बोल रहत है हमारे पिता के बारे में हमको इंदरे बोले कि अपने पिता का नाम क्यूं नहीं लेता है अपने पिता का काम क्यूं नहीं गिनाता है मोभी जी थोड़ा कान खोल के सुनिये याज इसी ब्यार की घंटी से हम बोल रहे है कहें आपने बोला आज उसका जवाब देने हम आए है चेश्मा साफ करनी जीए खोल के लिए नजारा देखो जंग सहलाब है मोदी जी जड़ा बताईए नब्य हजार करोर का मुनाफ़ा यूपी एवन में हुआ था लानु जी ने एतियासिक काम किया आज तक रेल्वे को मुनाफ़ा नहीं हुआ था लानु जी ने ने लेख अनिक गिनाफ़ा डियाकर बास करते हैं लानु जी ने क्या किया जितना कुलि भाई था सब्सक्र नौकम्ली देने का काम किया अबंपने कि नहीं क्या क्या किया तो फिन और यालोू जी मुत बखिते जो देश कभी नहीं हुआ मांसिक गुलावी से मुक्ती लालू जिने दिलाया दियार में सभाजे लियार के को बिता जरीबों तो आवास दिया आज कोई भी गरी नब्वे के बाद अपना अधिकार के लिए लड़ना जानता है अधिपिश्णा लड़ना जानता है दलित लर्णा जानता है अधिवासी लर्णा जानता है अच्छ एक भाई लर्णा जानते है अब कोई चपल दुआ देगा अब पर कुवा का पानी नहीं पीने देगा अरे अब कुवा का पानी नहीं दर्दर को कुवा बढा लेगा अजनॉद को पाली पिरा देगा आपुद्ऽ करते हैं ये लोग उसलिए बाजपा के लोग केमर्बकवाश बोलते हैं जुट बोलते हैं बोलते परिवारवादी लोग है परिवारवादी लोग है अन्हें पीछे सम्राज चोधरी बेठे वे राम बिलाज पाश्वाजी के भाई बेटेंवे हैं, पारषी काई नेटा, BJP में परिवारवाड के लोग है, तो वहाँ गिलाजी का बेटा को मंत नहीं ही बरा दिये, वह परिवारवाड नहीं है. तो उसलिए जादा कुछ इन लोगों प्याने ही कहिए लेकिन मानने निती इश्कबार जी यूटन जो लिए है समझे कि अब हमको लगता है कि राज सर्कार को इंस्योरेंस अब भीमा करा लेना चाहिए अब मोदी जी तो कह रहे थे मोदी की बड़ी मजबूत गैरंटी है मोदी की गैरंटी मोदी की गैरंटी अरे मोदी जी जड़ा हमारे चाचा का गैरंटी लेके लिखा क्या हमारे चाचा का गैरंटी ले सकता है कोई अरे बताओ कोई ले सकता है कि यहाँ जब चाचा बोल रहते कि अब हम नहीं जाएंगे कहीं अब हम यहीं रहेंगे अजीवर तो मोदी भी हसने लगे क्यों हस रहते भाई मोदी जी क्यों हस रहते और हमारे चाचा को बार बार यह क्यों बोलना परता है कि हम जो है, अब कहीं नहीं जाएंगे, मर जाएंगे, मिठ जाएंगे, मिठी में बिल जाएंगे, लेकिन अब हम कहीं नहीं जाएंगे, यह वो गाना सुनें आप लोग, वितिक रोशिन का फिंगा गाना है, इधर चला में वो धर चला, इधर चला में वो धर चला, जाने कहा में किधर चला अरे अरे फिसल गया अरे चाचा जी चलिए आप बुजोर गया आपको यही से हाजोर करें पढ़ां लेकिन एक बात कहा है जद्यू दोजार चौबिस में खत्म हो जाएगी यह मेरा कहना है बताओ शची बात है जिए जद्यू का कर भविश है क्या कोई डविश नहीं है आप इधर चलिए उधर चलिए अब आपका कुछ बजबे नहीं करेगा तो आप फिसर जाओगे कहीं के नहीं रहोगे तो इसलिए आप सब लोगों को यह कहना है एक तरफ इन लोगों का घटबंदन जो है एक तरफ फिर्का प्रस्त है और उतके साथ मो का प्रस्त लोग है इसलिए आप सब लोगों को जादा कुछ हम नहीं कहेंगे लेकिर आप तेजशी से प्यार करते हैं आप उठा के बोला तेजशी से प्यार करते हो मेरी एक बात मानोगे आप उठा के मेरा एक काम किजेगा कि आप सब लोग गरीबों को जोड़ देगा काम किजे दलिद भाईयों को सम्मान दीजे उनके दुख सुख में अथी पिछरों का दिवासी भाईयों का अब चेकर भाईयों का भागिदार बनोगे बताओ आप उठा के बताओ बनोगे ना काम ज़्यादा कुछ नहीं कहेंगे अब आप लोगों कोई काम करना पड़ेगा काम किजेगा ना हम भी साथ रहेंगे साथ साथ मिलके काम करेंगे तो ज़्यादा कुछ ना कहते हुए सभी हमारे वनिष्टेता सब लोग यहाँ है राहुल जी है अकलेज जी है खर्गे साभ है दीराजा साभ लेचुरी जी दिपावकर जी लालू जी आप लोगों के समच बात रखे ये तो हमनी शब्डों के साथ आप सब लोगों का सुआध करते हैं आप सब लोगों को धेरो धन्यवाद देते हुए अपनी बात को विडाम देते हैं मेरे साथ जाला लगा करके हम अपनी बात को स्वाद करेंगे हम बोले है भादपा बगाओ बहुत बहुत धर्देवाद विलार की जटा जिंदा बार विलार की जटा जिंदा बार बहुत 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 धान्यवाद सभी पार्टी के कारिकर्टाओं को महागट बंदर के साथियों को इतने कम समय में